नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. इस देश को दुनिया में रोशन करने का सारा जिम्मा एक आदमी ने उठा रखा है, अपने नरेंद्र भाई मोदी ने। वो ना होते तो पता नहीं दुनिया में भारत को कौन जानता, कौन समझता। उनके अलावा बाकी सारे लोग दुनिया में भारत को बदनाम कर रहे हैं, इसको नीचा दिखा रहे हैं, बकवास कर रहे हैं। इसीलिए भारत के विदेश मंत्रालय ने तय किया है कि नरेंद्र मोदी ने दुनिया में भारत का जो नाम हंसाया है, माफ कीजिएगा खिलाया है, उसकी कोई पुंगी ना बजाए। और शांति वांति की बात सबसे पहले भारत से बुद्ध ने की, फिर गांधी बाबा ने की और अब नरेंद्र मोदी करते हैं। उनके अलावा किसी को शांति पर बात करने का कोई अधिकार नहीं है और दुनिया के किसी फोरम में तो कतई नहीं। यही कारण है कि जब पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को रोम से विश्व शांति सम्मेलन में बोलने का न्योता आया तो मोदी सरकार ने मंजूरी नहीं दी कि आप नहीं जा सकती। विदेश मंत्रालय ने आधिकारिक तौर पर यह कहा है कि यह कार्यक्रम किसी राज्य के मुख्यमंत्री के शामिल होने के दर्जे के अनुरूप नहीं है। मतलब ये एस जयशंकर तय करेंगे कि कौन किसको बुलाता है, कौन कहां जाता है और कौन क्या बोलता है। मुख्यमंत्री के दर्जे के अनुरूप नहीं है, इसके दो मतलब निकलते हैं। पहला मतलब तो यह है कि आपके हिसाब से बहुत छोटा है, तो यह तय करने वाले मोदी सरकार कौन? और अगर छोटा होता तो सरकार नोटिस भी क्यों लेती, जहां जाना हो जाइए। उल्टा बीजेपी वाले ममता बनर्जी का मजाक उड़ा रहे होते। और दूसरा मतलब यह है कि सीएम के दर्जे के अनुरूप नहीं है, मतलब पीएम को बुलाया होता, किसी बड़े मंत्री को बुला लिया होता, आपको कैसे बुलाया? अब बुलाया तो बुलाया, जाइएगा कैसे, हम जाने ही नहीं देंगे। विश्व शांति सम्मेलन शांति पर संसार का बहुत प्रतिष्ठित समारोह माना जाता है। और देखिए कि आयोजकों ने मोदी जी को बिल्कुल याद नहीं किया, और तो और बीजेपी से भी किसी नेता को नहीं बुलाया, किसी सीएम को नहीं बुलाया। बुरा हो बुलाने वालों का कि हुजूर ने जिन ममता बनर्जी को दीदी और दीदी कह के शालीनता का दोशाला उतार फेंका था, उनको बुला लिया। देखिए कि ममता इस कार्यक्रम में आमंत्रित एकमात्र भारतीय प्रतिनिधि थी। एकमात्र भारतीय प्रतिनिधि नहीं, एकमात्र हिंदू प्रतिनिधि भी। इस कार्यक्रम में बुलाया जाना किसी भी शख्स के लिए बड़े सम्मान की बात होती है। इटली की सरकार संसार के चुनिंदा नेताओं, मानवाधिकार कार्यकर्ताओं, साहित्यकारों, धर्मगुरुओं और चिंतकों को इसके लिए आमंत्रित करती है।
दुनिया उनके विचारों को बहुत ध्यान से सुनती है। मोदी इसे कहां बर्दाश्त कर पाते कि दुनिया उनके विचारों को न सुनकर ममता बनर्जी के विचारों को सुने। लेकिन मजबूरी यह है कि संवैधानिक पदों पर बैठे लोग विदेश मंत्रालय की अनुमति के बिना ऐसे कार्यक्रम में आधिकारिक तौर पर हिस्सा नहीं ले सकते। इसलिए मोदी सरकार ने अगले महीने रोम के वेटिकन सिटी में होने जा रहे विश्व शांति सम्मेलन में भाग लेने की इजाजत ही नहीं दी ममता बनर्जी को। आप तो जानते ही हैं कि मोदी जी रोम के नाम से ही चिढ़ जाते हैं। संघ की यही दीक्षा है और संघ का बूता चले तो वेटिकन सिटी को तो दुनिया के नक्शे से ही मिटा दे। लेकिन अगले हजार दो हजार साल तक इसकी कोई सूरत नजर नहीं आती है। भवानीपुर में विधानसभा उपचुनाव के प्रचार में व्यस्त ममता बनर्जी को जब खबर लगी कि मोदी जी नहीं चाहते कि जिससे वो इतने चिढ़ते हैं वो किसी विख्यात विश्व मंच पर भाषण दे, तो भन्ना उठी। उन्होंने पूछा कि आप मुझे कितनी जगहों पर जाने नहीं देंगे, आप हमेशा के लिए मुझे नहीं रोक सकते। तो सवाल है कि क्या मोदी ने खुन्नस की वजह से ममता बनर्जी के साथ ऐसा सलूक किया है? विश्व मंचों पर महान और महत्वपूर्ण दिखने के लिए वो किस हद तक जा सकते हैं, इसे हम सब जानते हैं, हमने देखा है। वो विश्व शांति सम्मेलन में बोलने का मतलब भी जानते हैं। वो बर्दाश्त नहीं कर सकते कि ऐसे मंच पर उनके अलावा कोई बोले और वो जो बोले दुनिया उस पर चर्चा करे, वो भी तब जब मोदी बंगाल के चुनाव में ममता की वक्तृता के शिकार हो चुके हैं। दीदी और दीदी जैसे ओछेपन से उन्होंने जो तिलिस्म पैदा करने की कोशिश की थी, उसे ममता ने बंगाल की बेटी के अपमान में बदलकर मोदी के करिश्मे को धूल चटा दी थी। उन्हें यह भी डर रहा होगा कि ममता ने विश्व मंच पर कहीं मोदी की राजनीति की पोल पट्टी खोल दी तो उनकी साख का क्या होगा। जैसा कि हमने बताया, विश्व शांति सम्मेलन का आयोजन रोम के वेटिकन सिटी में 6 और 7 अक्टूबर को होगा। इटली के प्रधानमंत्री मारियो द्राघी के साथ पोप फ्रांसिस इस कार्यक्रम में शिरकत करने वाले हैं। जर्मनी की चांसलर एंजेला मर्केल भी इस समारोह में मौजूद रहेंगी और भाषण देंगी। इतने बड़े-बड़े नेताओं के साथ ममता बनर्जी बोले, ये प्रातः स्मरणीय से कहां हजम होता, वो भी तब जब ममता भारत से इकलौती आमंत्रित नेता हो। मोदी इस बात से भी परेशान हो गए होंगे कि बंगाल में ममता बनर्जी को बदनाम करने की तमाम कोशिशों के बावजूद इटली की सरकार ने उनको आमंत्रित करते हुए हालिया पश्चिम बंगाल चुनाव में उनकी महत्वपूर्ण जीत, सामाजिक न्याय, विकास और शांति की दिशा में उनके महत्वपूर्ण काम का उल्लेख किया है, ममता बनर्जी के काम का। आप जानते हैं कि मोदी इतने उदार नहीं है जो इसे भारत के सम्मान के तौर पर देखें, इसलिए अस्तर का बहाना बनाते हुए विदेश मंत्रालय ने उन्हें जाने से रोक दिया। इससे खफा ममता ने कहा कि कई मुख्यमंत्रियों ने इस तरह के निमंत्रण का सम्मान करते हुए विदेश मंत्रालय से मंजूरी नहीं ली थी।
लेकिन मैंने हमेशा हमारे देश की विदेश नीतियों के अनुरूप काम किया है। मैंने यात्रा के लिए मंजूरी मांगी, लेकिन मुझे मना कर दिया गया। इस कार्यक्रम में आमंत्रित मैं एकमात्र भारतीय प्रतिनिधि हूं। एक मुस्लिम धर्मगुरु और ईसाई प्रचारक को भी कार्यक्रम में आमंत्रित किया गया है। मैं एकमात्र शख्स हूं जो हिंदू समुदाय से है। उन्होंने कहा कि मैं सिर्फ मानवतावाद में विश्वास करती हूं। अगर मुझे यात्रा करने की मंजूरी मिली होती तो मैं वहां बताती कि किस तरह भारत के हर समुदाय के लोगों में शांति और सद्भाव है। मैं महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, वल्लभ भाई पटेल और अन्य नेताओं के बारे में बात करती, लेकिन दिल्ली ने मुझे ऐसा करने की मंजूरी नहीं दी है। वो मुझे रोकना चाहते हैं। मैं उनसे पूछना चाहती हूं कि वो कितनी देर तक मुझे रोकेंगे। आप मुझे अन्य जगहों पर जाने से नहीं रोक सकते। आप मुझे हमेशा के लिए नहीं रोक सकते। इस पर तृणमूल कांग्रेस के प्रवक्ता देवांशु भट्टाचार्य ने ट्वीट कर कहा कि केंद्र सरकार ने दीदी को रोम यात्रा की मंजूरी नहीं दी। पहले भी केंद्र ने चीन दौरे की मंजूरी नहीं दी थी। हमने अंतर्राष्ट्रीय संबंधों और भारत के हितों का ध्यान रखते हुए उस फैसले को स्वीकार कर लिया। लेकिन अब इटली क्यों मोदी जी? आपको बंगाल से क्या दिक्कत है? छी। तृणमूल कांग्रेस के दिग्गज नेता और राज्य के पंचायती राज मंत्री सुब्रत मुखर्जी ने कहा, यह बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है, यह केंद्र सरकार का अशोभनीय व्यवहार है। उन्होंने शिष्टाचार की सभी सीमाएं पार कर दी हैं। ममता बनर्जी का बड़प्पन देखिए कि इटली की सरकार ने उन्हें बिना किसी प्रतिनिधिमंडल के सम्मेलन में शिरकत करने का अनुरोध किया था, लेकिन मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने इस दौरे के लिए एक उद्योग प्रतिनिधिमंडल का प्रस्ताव रखा और विदेश मंत्रालय से इसकी मंजूरी मांगी, लेकिन मंत्रालय ने ममता को ही यात्रा की मंजूरी नहीं दी। सवाल है कि क्या शांति, बंधुत्व, लोकतंत्र और मानवता पर बोलने का अधिकार भारत में किसी एक व्यक्ति, किसी एक पार्टी या किसी एक सरकार का है? मोदी सरकार के फैसले ने बता दिया है कि फिलहाल ऐसा ही है। इसके दो साल पहले अक्टूबर 2019 में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को डेनमार्क में होने जा रहे सी फोर्टी जलवायु शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेने जाना था। सरकार ने तब भी यही बहाना बनाते हुए उनकी यात्रा नामंजूर कर दी थी कि यह मुख्यमंत्री स्तर का कार्यक्रम नहीं है। इसके पहले दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया को भी एक शिक्षा सम्मेलन में ऑस्ट्रेलिया जाने की इजाजत नहीं दी गई थी। इन घटनाओं को देखते हुए मेरी सलाह है कि एक देश एक नंबर, एक देश एक आधार, एक देश एक पैन जैसे विचार को विस्तार देने का समय आ गया है। भारत सरकार को आधिकारिक तौर पर ऐलान कर देना चाहिए कि हम एक देश एक वक्ता की नीति पर चलने जा रहे हैं, बाकी सब केवल सुनेंगे प्रभु के मन की बात। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन कर दीजिए। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब और फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज पर जाइए और फॉलो कर दीजिए। मेरी सलाह यह है कि Facebook और यूट्यूब दोनों को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। नमस्कार।